नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं Parul Tyagi. Good morning India में खबरों का रुख कर लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज uttar pradesh के बलरामपुर जिले का दौरा करेंगे और सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना का उद्घाटन भी करेंगे, जिससे 14 लाख हेक्टेयर से ज्यादा भूमि की सिंचाई के लिए पानी मिलेगा और क्षेत्र के लगभग 29 लाख किसानों को फायदा पहुंचेगा। प्रधानमंत्री कार्यालय ने ये जानकारी दी है। आपको बता दें कि पीएमओ ने शुक्रवार को एक बयान में बताया था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शनिवार को बहराइच, श्रावस्ती और बलरामपुर से होकर गोरखपुर तक जाने वाली 318 किलोमीटर लंबी और करीब 9,800 करोड़ रुपए की लागत वाली सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना का उद्घाटन करेंगे। पूर्ववर्ती सरकारों पर कटाक्ष करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि परियोजना पर काम उन्नीस सौ अट्ठावन में ही शुरू हो गया था, लेकिन इसे कभी पूरा नहीं किया गया और इनकी सरकार ने इसे पूरा करने के बाद से जो है कदम उठाए थे। उन्होंने ट्वीट किया कि आपको जानकर हैरानी होगी कि सरयू नहर राष्ट्रीय परियोजना पर काम बहुत पहले शुरू हो गया था, लेकिन दशकों तक ये परियोजना कभी पूरी नहीं हुई। खर्च बढ़ गया, लोगों की परेशानी बढ़ गई। जो परियोजना चार दशक से अधूरी थी उसे चार सालों में पूरा किया गया है। तो ऐसे में आज बलरामपुर जा रहे हैं। आपको बता दें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, हालांकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी उनके साथ मौजूद रहने वाले हैं और बड़ी सौगात ये लोगों को आज मिलने वाली है uttar pradesh के। दरअसल विधानसभा चुनाव बेहद नजदीक है uttar pradesh में, इसीलिए एक के बाद एक ये बड़ी सौगात प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री की तरफ से जनता को दी जा रही है।